चलिए तो आज कुछ ऐसा बनाते हैं जिसे हम breakfast, lunch और डिनर तीनो टाइम खा सकें तो आज हम बनाने वाले हैं गुजराती रेसिपी मुठिया डोगडा इसे बनाना बहुत ही आसान है यह फटा-फट से बन जाते हैं टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं और healthy भी होते हैं तो चलिए फटा-फट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो मुठिया डोगडा बनाने के लिए हमें चाहिए मिथी की भाजी अगर आपके पास मिथी की भाजी नहीं है तो आप धनिया पती भी ले सकते हो मिथी की भाजी से इसमें टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है तो अगर आपके पास है तो वो ही ले तो चलिए अब मिथी की भाजी को अच्छे से दो लेते हैं तो मिथी के बाजी को मैंने 2-3 बार दो लिया है, और अब उसे सूखने के लिए रख देते हैं, मैंने इसे एक किचन टाल पे निकाल लिया है, तो ये इसके उपर अच्छे से सूख जाएगी, चलिए तब तक आगे के तेयरी कर लेते हैं, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है च चोटा सा टुगडा ले लिया है और उसे छील लिया है और अब ले लेंगे एक बीट रूट और उसे भी अच्छे से छील लेंगे बीट रूट के हम छोटे चोटे पीसिस कट करेंगे उसे हमें कद्दू कस नहीं करना है अगर कद्दू कस करेंगे तो हमारी जो रेसिपी है उसका कलर तोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो यह दिखे इस तरह से उसे एकदम चोटे-चोटे पीसिस में हमें कट कर लेना है इस रेसिपे में हम बिटरूट यूज कर रहे हैं तो रेसिपी देखने में बहुत ही बड़े लगेगी यूजिकि उसका कलर बहुत ही बड़ी तो चले लोकी को भी मैंने कद्दू कस कर लिया है और अब आती है मेथी की बारी तो मेथी को मैं इस तरह अच्छे से सुखा लोंगी थोड़ी बहुत सूख गई है लेकिन कपड़े से अच्छे से उसे सुखा लेना है और अब उसे भी बारिक बारिक चॉप कर लेंगे तो भाजरे के लिया आटा कॉनट्ट्टर और गापें जावर जोब के चावल के वो लेने यहां दूपर के बज गए तो पर बना के अगर नहीं तो आप फरेश बना के भी यूज कर सकते हो अब ऊसके अदर डालेंगे टेस्के नमक एक चमच बरके हल्दी दो चमच बरके धनियाजेरा पाॉडर एक चमच मैंने डाली है अजवाइन तीन चमच बरके तील और डालेंगे दो से तीन चमच बरके तेल इस recipe में तेल बहुत ही कम यूज होगा तो ये recipe बहुत ही healthy बनेगी चलिए अब दो चमज बरके में ने डाल दिया है अधरफ मिर्च और लसुन का पेस्ट और अब सारे वेजिटेबल्स डाल लेंगे जो हमने कट किये हैं दो चमज बरके इसके अंदर में डाला है दही और अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर हमने लोकी और मेथी डाली है जिसके अंदर बहुत सारा पानी होता है तो यह आटा गुदने में हमें पानी की जरुवत नहीं पड़ेगी अगर पड़ेगी तो दो से तीन चमज हम पानी डालेंगे जादा नहीं डालेंगे तो ये देखे इस सारा मसल दे हुए हमें आटा तयार कर लेना है इसे बहुत मसलेंगे तो लोकी के अंदर जो पानी है वो छूटेगा और उससे हमरा आटा गुच जाएगा अगर आपको लगे के आटा ड्राय है तो इसके अंदर आप थोड़ा सा दही और डाल कर सकते हो तो ये देखें मैंने दो चमबच बरके और दही इसके अंदर अढ़ किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं डालोंगी दो से तीन चमबच इतना पानी क्योंकि मुझे थोड़ा सा और कम लग रहा था आप इसके अंदर और थोड़ी सी लॉकी भी एड़ कर सकते हो लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी का यूज़ कर रहे हूँ जादा पानी नहीं डालेंगे और इस तरह मसलती हुए आटे को हम तयाल कर लेंगे आप जितना मसलोगे उतना आटा आपका परफेक्ट बनेगा चलिए आटे को मैंने तयार कर लिया है बहुत हार्ड नहीं और बहुत ही लूज नहीं इस तरह का हम आटा गुंट लेगे और अब मैंने ले लिया एक स्टीमर और उसके इंदर डाल दिया है ठोड़ा चानी और उसे गरम करने के लिए रख देंगे और अब ले लेगे इस तरह की एक चलनी और उसे तेल से गरिस कर लेंगे ताकि जो हम मुठ्या बनाने वाले हैं वो नीचे से चिपके नहीं तो चलिए हमारी जो चलनी है वो भी ready है और अब आटे में से बना लेते हैं मुठिया तो मुठिया बनाने के लिए यहाँ पर मैंने medium size की low ही निकाल दी है और अब इसे हमें roll करना है तो यह देखे इस तरह पारात में ही मैं इसे roll कर रही हूँ यह बहुत ही easily roll हो जाता है तो यह देखे इस तरह छोटे-छोटे roll हम बना लेंगे तो यह देखे एक roll ready है और अब इसे रख दिया है मैंने चलनी में तो इस तरह सारे roll हम ready कर लेंगे यह फटा फट से बन जाते हैं और बहुत ही easily बन जाते हैं हमें एक एक roll बनाते जाना है और चलनी में रखते जाना है तो चलने में जितने आए उतने roll बनाएंगे बाकी हम next batch में बनाएंगे यह देखिए सारे roll ready है मैंने रख दिये हैं चलनी में और यहां पर पाने भी अच्छे से उबल गया है तो मैंने चलनी को रख दिया है steamer के उपर और अब इसे 20-25 मिनिट हम medium flame पे boil कर लेंगे मतलब के उसे steam कर लेंगे 20-25 मिनिट हो गया है और अब इसे check कर लेते हैं तो इस तरह चाकू डालके हम देख लेंगे जो चाकू एकदम clean निकले तो समझ लेना है कि हमारे मुठिया एकदम ready हैं यह देखिए चाकू एकदम clean निकल रहा है तो अब मुठिया को मैंने निकाल लिया है बाहर और अब उसे थोड़ा ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद उसे हम निकाल लेंगे परात में मुठिया अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तो easily चलने में से भी निकल जाएंगे तो ये देखिए सारे मुठिया कमने निकाल लिया है और अब उसे हमें कट कर लेना है तो ये देखिए मैं कट कर रहे हूँ उसी तरह उसे कट कर लेना है इसे हम बहुत मोटा भी नहीं काटेंगे और बहुत पटला भी नहीं इसे हमें medium size का cut कर लेना है तो ये देखिए कितने soft मुठिया हमारे बनके ready हुए है इसके अंदर हमने beat डाला है तो देखने में भी बहुत बढ़िया लग रहे है beat root डालने से देखने में भी बढ़िया लगते ही है लेकिन जो beat root की मिठास है वो भी इसके अंदर बहुत ही बढ़िया लगती है तो चलिए अब इस तरह सारे मुठिया को मैं cut कर लूँगी मुठिया ढोकडा में हमने बहुत सारे आटे का use किया है जैसे बाजरे, मकाई और जवार और ये 3 वाटे सेध के लिए बहुत ही अच्य होते है तो ये वाली recipe तो मेरे घर में बार बार बनती है और अगर मुझे कहीं बार जाना है तो मैं इस तरह इससे पहले से ही बना के रख देती हूं और जब इ खाना है तो इससे छोक लगा देती हूं तो चलिए अब मुठ्य मैंने कट कर लिया है तो अब इसमें चोक लगा देते है मतलब कि उसे भगा लेते हैं तो एक पैन में मैंने ले लिया है दो चमच बर के तेल तेल गराम हो जाए फिर इसके अदर दाल देंगي एक चमच बर के राई एक चमच जीरा और दो चमच डाल देंगे तेल, तेल फूर जाए फिर इसके अंदर डाल देंगे करी पत्ते, छे से साथ करी पत्ते मैंने इसके अंदर डाले है, दो से तीन मैंने मिर्च डाल दी है कट करके और थोड़ी सी हिंग, हिंग मैंने हापे आदा चमच ली है और अब सब को मिक्स कर मिक्स कर लेंगे और इसके पaimerणें के अंदर डालेंगे मुठिया और अभ इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब घुर是我 मिक्स करेंगे क्योंकि हमारे एकडम सॉफट बने हैं तो अगर थुड़ा सा जादा मिक्स करेंगे हैं चलिए अब लास्ट में मैंने इसके उपर डाल दी है एक चमजबर के पिसी हुई चीनी और एक चमजबर के निम्बुका रस थोड़ी सी धनिया पती और अब इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पे हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे एक से दो मिनिट इस तरह मिक्स कर लेना है एकदम हलके हाथों से क्यूंकि चीनी हमने लास्ट में डाली है तो सारे मुठ्या के उपर यह अच्छे से कोट हो जाने चाहिए तो यह देखिए मुठ्या बनके हमारे एक दम रेड़ी है खटे मीठे चटपटे मुठ्या आप कभी भी एंजोई कर सकते हो breakfast, lunch, dinner, anytime तो आपको आज की रेसिपी कैसे लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करश्न